मेश और कुम्भ लव कमपेटिबिलिटी जिस प्रकार फायर और एर एक दूसरे के साथ स्वाभाविक प्रदिक्रिया करते हैं, उसी प्रकार मेश और कुम्भ राशी के लोगों के बीच भी स्वाभाविक नी स्वार्थ प्रेम होता है यदि मेश राशी के लोग अपने डिमांड्स कम कर दें, तो कुम्भ राशी से ज्यादा से ज्यादा प्रेम प्राप्त कर सकते हैं दोनों लोग एक दूसरे की खूब तारीफ करते हैं यह बात रिष्टे को मजबूत बनाती है मेश और कुम्भ के लोग लाइफ को लेकर एक जैसा नजरिया रखते हैं, जो उन्हें करीब लेकर आता है मेश राशी के लोग के पास बहुत से नए विचार होते हैं, लेकिन कुम्भ उन्हें किसी एक पर डटे रहना सिखा सकता है मेश और कुम्भ राशी के रिलेशन की सबसे अच्छी बात यह है कि वे दोनों कुछ बहुत नया करना हमेशा पसंद करते हैं मेश और कुम्भ की जोड़ी के फायदे मेश और कुम्भ राशी जातकों का जीवन कैसा रहेगा क्या वे किसी शांदार जोडी की तरहे टाम कर पाएंगे या नहीं मेश अगने तत्व की राशी है वही कुंध वायू तत्व से संबंध रखती है इसे ध्यान में रखकर मेश और कुंध के बीच संबंधों को बहतर धंग से समझ सकते हैं मेश हमेशा कुंध की इंटेलीजिंसी को पसंद करते हैं कुνध मेश को किसी भी स्थिती में गहरे पहलुओं को समझने में मदद करते हैं मेश और कुंध की जोडी में दोनों ही ऑप्टिमिस्टिक रुमाचक होते हैं उनमें पर्यात मातरा में समझ, प्रशंसा और एक दूसरे के लिए सम्मान के साथ मिलकर काम करने की दक्षता होती है मेश और कुम्ध दोनों को कुछ नया करना हमेशा पसंदाता है वे एक दूसरे की जरूरतों का सम्मान करते हैं मेश और कुम्भ इमोशनल बॉंडिंग शेयर करते हैं और अच्छे या बुरे दोनों समय में एक दूसरे के साथ बने रहते हैं मेश और कुम्भ की जोड़ी के नुकसान मेश और कुम्भ की जोड़ी का रिष्टा बेहत उत्साही, रोमांचक और उचिकर हो सकता है लेकिन क्या इनका रिलेशन समान रूप से आगे बढ़ने की क्षमता रखता है जानते हैं कुछ पॉइंट्स से मेश कुम्भ के उपर अधिकार जमाने की कोशिश करता है जो कुम्भ को पसंद नहीं आता है मेश राशी के लोग कई बार बोलते समय सोचते नहीं है मेश और कुम्भ को एक दूसरे को समझने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत की जरूरत होती है मेश इतनी मेहनत करना नहीं चाहते है मेश और कुम्भ की जोड़ी के बीच एक सफल विवाह दुरलब हो सकता है क्योंकि इनके रिष्टे शादी से पहले ही तूट सकते है यदि दोनों एक दूसरे के लिए मुहफट ना हो तो उनकी मेरिज लाइफ अच्छी बीच सकती है मेश और कुम्भ के लोग जब कपल बनते हैं तो वे एक दूसरे को प्रॉबलम से निकालने और उसका हल ढूंडने की पूरी कोशिश में लगे रहते हैं जब रिष्टे को आगे बढ़ाने की बात आती है तो दोस्ती महत्वपून होती है कपल बनने के बाद मेश कुम्भ एक दूसरे के सबसे अच्छे दोस्त बनना पसंद करते हैं यदि वे अपने पहली नजर के प्यार की उस भावना को हमेशा संभाल कर रख सकते हैं तो वे सक्सेस्फुल मैरिट कपल हो सकते हैं मेश और कुम्भ के सेक्सुल रिलेशनशिप फायर और एयर का मिलन होते ही आग और भड़त जाती है मेश और कुम्भ के बीच भी कुछ इसी तरह की रिलेशनशिप बन सकती है सेक्सुल रिलेशन कभी दोनों को बोर नहीं लगते हैं इसलिए बेड़ पर वे एक दूसरे के साथ अच्छा समय बिताना पसंद करते हैं। अपने इंटीमेट पलों को वे बहतरीन धंग से मैनेज करते हैं। मेश और कुंभ के वीच अट्रेक्शन बहुत इजीली हो सकता है। वे कभी भी बेडरूम में नई एक्सपेरिमेंट्स के लिए एक दूसरों को रोकते नहीं हैं। इस रिष्टे को सफल बनाने के लिए दोनों ही को कुछ तियाग और समर्पन करने होंगे। जहां मेश राशी के लोगों को अपने आकरामक स्वभाव को नियंत्रित करना और कुंभ को स्वतंत्रता देना होगा। वही कुंभ को धैर्य रखते हुए मेश के नजरिये को समझने का प्रयास करना होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो माइ नेक्स्ट न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।